आजकल शायद ही कोई ऐसी सोशल मीडिया साइट होगी जिसे कोई यूज़र यूज़ नहीं करता हो। व्हाट्सएप भी इनमें से ही एक है। आज हम आपके लिए एक ऐसी खबर लेकर आए हैं जो व्हाट्सएप यूज़र के लिए एक ज़रूरी खबर हो सकती है, क्योंकि इस इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप में एक बग सामने आया है, जिसकी वजह से करोड़ों व्हाट्सएप यूज़र्स के मोबाइल नंबर गूगल सर्च में रिलीज़ हो गए हैं। एक सर्च में इसका खुलासा किया गया है और अपने ब्लॉग में ये बताया है कि इस बग की वजह से उनतीस हज़ार से तीस हज़ार व्हाट्सएप यूज़र्स के mobile number plain text form में उपलब्ध है। इसकी वजह से कोई भी इंटरनेट यूज़र इस्तेमाल कर सकता है। Dependent cyber security researcher Atul Jairam ने ये बातें बताई हैं और उन्होंने साफ कहा है कि इस बग की वजह से अमेरिका, यूके और भारत के साथ साथ लगभग हर देश के यूज़र प्रभावित हुए हैं और कई सारे नंबर व्हाट्सएप पर टेक्स्ट के रूप में उपलब्ध हो गए हैं। अगर फोकस इस चीज़ पर किया जाए कि मोबाइल नंबर कैसे इस तरह से पब्लिक हो गए हैं, तो इसका कारण ये है कि व्हाट्सएप की फीचर टू चैट की वजह से ये मोबाइल नंबर खतरे में आ रहे हैं और कोई भी इंटरनेट यूज़र व्हाट्सएप यूज़र के मोबाइल नंबर को सर्च कर सकता है। वहीं इस बारे में व्हाट्सएप के स्वामित्व वाली कंपनी फेसबुक ने कहा कि कोई बड़ी बात नहीं है, गूगल सर्च में वही रिजल्ट है जिसे यूज़र ने खुद पब्लिक करने के लिए सिलेक्ट किया है। अब ये जान लीजिए कि क्लिक टू चैट फीचर की वजह से जो व्हाट्सएप नंबर पब्लिक हो गए हैं वो इस फीचर के ज़रिए यूज़र्स को वेबसाइट पर चैटिंग करने में आसानी होती है। इस फीचर में क्विक रिस्पॉन्स यानी कि क्यूआर कोड इमेज के ज़रिए काम किया जाता है। इस फीचर के ज़रिए किसी यूआरएल पर क्लिक करके चैटिंग की जा सकती है। इसके लिए विजिटर्स को नंबर डायल करने की ज़रूरत नहीं होती, वो फ़ोन का पूरा एक्सेस ले सकते हैं। लेकिन परेशानी ये है कि यूज़र्स के मोबाइल नंबर गूगल सर्च में आ जाते हैं, जिसकी वजह से इस search engine click to chat का मेटा डेटा लोगों के फ़ोन नंबर यूआरएल के हिस्से के तौर पर सामने आ रहा है। यही कारण है कि यूजर्स के व्हाट्सएप मोबाइल नंबर टेक्स्ट के तौर पर सामने आ रहे हैं। हालांकि व्हाट्सएप के स्वामित्व वाली कंपनी फेसबुक का कहना है कि यह ऑप्शन यूजर्स ने खुद पब्लिक करने के लिए सिलेक्ट किया है, लेकिन इस तरह से हजारों व्हाट्सएप यूजर्स के नंबर सामने आ जाना उनकी प्राइवेसी के लिए खतरा साबित हो सकता है। व्हाट्सएप अपना ये बग कब तक ठीक करता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.